नमस्कार, आप सभी को स्वागत है हमारे चैनल jit ki pathshala पर। आज हम लेके आए हैं history chapter 3 anti British rising and peasant revolts in Assam. तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस चैप्टर को। 3.0 anti british uprising in Assam. तो इस हिस्से पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस तरह से आसाम के लोगों ने ब्रिटिश के खिलाफ आंदोलन किया। By the thirties and forties of the 19th century, the East India Company established itself as a powerful ruler in India. तो 19th century के थर्टीज़ और फोर्टीज़ के टाइम पे ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने आप को एक पावरफुल शासक रूलर साबित कर लिया इंडिया में। In Assam also they created a strong administrative base and successfully thwarted all possible uprising of the local people against the British. और साथ ही आसाम में भी ब्रिटिश ने अपना एक अच्छा खासा दबदबा बना लिया। और जैसे कि हम लोग जानते हैं कि आसाम में ब्रिटिश ने 1826 में जब ट्रीटी ऑफ यांडबो साइन किया गया बर्मीज़ और ब्रिटिश के बीच में, उसके बाद से ही ब्रिटिश ने अपना जो दबदबा था आसाम में बना लिया। और जितने भी आंदोलन थे जो कि लोकल लोगों ने ब्रिटिश के खिलाफ में किया था उस समय, सभी को ब्रिटिश ने क्या कर दिया, सप्रेस कर दिया, यानी कि उसको दबा दिया। This was clear from the failed rebellion of Gomdhar Konwar and Piyali Phukan. Gomdhar Konwar और पियोली फुकन ने भी ब्रिटिश के खिलाफ आंदोलन किया था, लेकिन ब्रिटिश ने आसानी से उनके जो मूवमेंट थे, रेबेलियन थे, उनको दबा दिया। Through a completely new revenue system they took control of the economies. तो ब्रिटिश ने आके क्या किया, नया नया रेवेन्यू सिस्टम, नया नया पॉलिसी ला के आसाम का जो इकोनॉमिक सिस्टम था उसको पूरा चेंज करके अपने कंट्रोल पे ले लिया। In this revenue system the foreign government attached more importance to collection of taxes. तो ये जो रेवेन्यू सिस्टम ब्रिटिश ने आके 1826 के बाद में जो चेंज किया, उसमें ब्रिटिश लोगों का जो मेन मकसद था वो था कि जितना ज़्यादा हो सके आसाम के लोगों से टैक्स कलेक्शन किया जाए। उन्होंने अलग-अलग नाम से अलग-अलग पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया, स्टार्ट किया, और मकसद सभी का एक ही था और वो था कलेक्शन ऑफ टैक्सेस, जितना हो सके ज़्यादा लोगों से, आसाम के लोगों से टैक्स कलेक्ट करना। They took no measures to erase the sorrows and difficulties of the peasants and poverty ridden subject. British ने अलग-अलग पॉलिसी से रेवेन्यू कलेक्शन स्टार्ट करना शुरू कर दिया, लेकिन कभी भी ब्रिटिश ने आसाम के जितने भी गरीब लोग थे, जितने भी फार्मर्स लोग थे, खेती करने वाले लोग थे, उनका समस्या को दूर करने के लिए कोई भी कदम नहीं उठाया। ब्रिटिश ने सिर्फ जितना हो सके ज़्यादा टैक्स कलेक्शन के ऊपर ही ध्यान दिया। ब्रिटिश ने कभी भी आसाम के जितने भी दुखी गरीब लोग थे उनका जो प्रॉब्लम था उसको मिटाने के लिए कभी भी कोशिश या फिर ट्राई ही नहीं किया। In Assam, in the administrative system prior to that of the British, a revenue was not collected through cash. तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि ब्रिटिश आने से पहले यहाँ पे जो आहोम किंगडम था या फिर बर्मीज का जो रूल था, उस समय आसाम के पीजेंट्स यानी कि फार्मर्स से कभी भी कैश रेवेन्यू कलेक्ट नहीं किया गया। अगर कोई टैक्स भी देना था उस समय तो फूड ग्रेन्स के तहत दिया जाता था, यानी कि अगर कोई राजा किसी किसान से अगर टैक्स चाहता तो किसान ने जो खेती किया है, धान ले लीजिए, दाल ले लीजिए, ऐसा कोई भी प्रोडक्ट जो खेती उस समय होता था वही टैक्स के रूप में राजा को दिया जाता था। लेकिन जैसे ही ब्रिटिश आए उन्होंने क्या कर दिया, ये जो फूड ग्रेन्स कलेक्ट करने का सिस्टम था टैक्स के रूप में उसको बंद करके कलेक्शन ऑफ कैश को जोड़ दिया। यानी अब से टैक्स जो था दाल या चावल के रूप में नहीं दिया जाएगा, बल्कि उसके बदले में आपको सीधा क्या करना होगा, कैश, पैसा ब्रिटिश को देना होगा। ऐसा ब्रिटिश ने रूल बनाया। But the introduction of payment of land revenue as well as other taxes by means of cash by the British further improvised the Assamese subject while the exploitation by the British increased day by day. तो जब ये ब्रिटिश ने रूल स्टार्ट कर दिया कि आपसे टैक्स जो था ग्रेन्स के रूप में नहीं लिया जाएगा, कैश के रूप में लिया जाएगा, इससे क्या हुआ, आसाम के लोगों के ऊपर एक दबाव पड़ा। आसाम के लोग बहुत दुखी थे क्योंकि ब्रिटिश क्या कर रहा था, टैक्स बढ़ा रहा था। एक प्रॉब्लम उसमें हुआ, दूसरा क्या था, फिर आपको आप खेती से नहीं होगा, आपको ब्रिटिश को क्या टैक्स देना होगा, पैसा टैक्स देना होगा। और उस समय ज़्यादातर लोग सभी किसान थे। अब किसान, सभी लोग किसान होंगे तो किसान ने जो प्रोड्यूस किया है खेती, खेती करके, वो कौन खरीदेगा? वह बिक्री होने से ही पैसा जो कलेक्शन होगा वो टैक्स के रूप में दिया जा सकता था। लेकिन अगर सभी फार्मर है, सभी किसान है, सभी खेती कर रहे हैं, तो आपने जो खेती किया है वो कौन खरीदेगा? आपसे, आपने जो उत्पन्न किया है, जो प्रोडक्शन किया है, उसको खरीदने वाला मार्केट में कोई भी नहीं था, जिससे आसाम के लोग के ऊपर, आसामीज लोगों के ऊपर बहुत चिंता का विषय एक आया उस समय। The statistics given below show the increase in revenue in Assam just before the revolt of 1857. तो इस चार्ट के जरिए आप समझ सकते हैं कि कामरूप, दरंग, नौगांव, शिवसागर और लखीमपुर, और इधर ईयर दिया 1832-33 में कितना कलेक्शन हुआ और 1842 में कितना हुआ और 1852-53 में कितना ब्रिटिश ने कलेक्शन किया, इस चार्ट में दिया गया है। हालांकि इस चार्ट से अभी तक 2015 से लेके अभी तक ऐसा कोई भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। The new land revenue policy and the money economy of the British government created deep resentment among the Assamese common people. तो ब्रिटिश ने आके जो नया लैंड रेवेन्यू पॉलिसी और जो कैश सिस्टम इंट्रोड्यूस किया, उससे आसाम के लोग बहुत दुखी और गुस्से में थे।
This money economy led to the creation of the Mahajans who thrived on interest in Assam, and the Assamese subject populace was compelled to take out loans on interest from this very class to clear their land revenue to the government. और जब ब्रिटिश ने आके कैश सिस्टम इंट्रोड्यूस कर दिया, इसके साथ साथ ऐसे बहुत सारे लोग महाजन, जो हम लोग समाज, जो हमारे समाज में होते हैं महाजन यानी कि पैसे वाले लोग, ऐसे बहुत सारे लोग आसाम में आने लगे और आके वो क्या करने लगे, आसामीज लोगों को लोन देने लगे, वो भी हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट में, बहुत सारा इंटरेस्ट लेके लोगों को लोन देने लगे। और आसाम के लोग बाउंड थे लोन लेने के लिए, क्योंकि अगर लोन नहीं लेंगे तो ब्रिटिश को कैश जो टैक्स था पेमेंट वो कैसे करेंगे। तो इसलिए आसाम के लोग को उस समय बहुत दुख कष्ट झेलना पड़ा। This class of Mahajans were the immigrants Marwari Keya and Bengali businessman. और उस समय आसाम में मैक्सिमम लोग तो फार्मर ही थे और किसी के पास इतना कैश नहीं था, इसलिए ब्रिटिश ने क्या किया, महाजन लोगों को बुलाया, immigrant Marwari Keya and Bengali businessman. तो यहाँ पे क्या हुआ, आसाम में क्या हुआ, आसाम के लोगों को पैसा का दरकार था जो कि ब्रिटिश को देना था रेवेन्यू के रूप में, और इसलिए बाहर से लोग, राजस्थान से मारवाड़ी लोग आए जिसे हम लोग केया भी कहते हैं, और साथ ही बंगाल से बंगाली बिजनेसमैन भी आए, और वे लोग को महाजन हम लोग कहते हैं, क्योंकि उस समय वो लोग आके as a money lenders interest लेके पैसा उधारी पे देने लगे, लोन पे देने लगे। At that time the villages in Assam were self sufficient and there was hardly any scope of earning money by selling the local produce. जैसे कि मैंने पहले ही कहा, उस समय आसाम के ज़्यादातर गांव जो थे सेल्फ सफिशिएंट थे, लगभग हर घर के लोग किसान थे और सभी लोग अपना अपना खेती करके गुजारा करते थे, घर के लिए तो हो जाता था। उस समय ब्रिटिश आने से पहले आहोम या फिर बर्मीज का टाइम में टैक्स अगर देना पड़ता तो आपने जो खेती किया है उसी खेती का जो प्रोडक्शन है वही टैक्स देने से होता था। लेकिन ब्रिटिश जब आए तब इंट्रोडक्शन हुआ कैश का। तो अभी जितने भी आसाम के लोग थे सभी के पास, किसी के पास चावल था, किसी के पास, अ, दाल था, किसी के पास शुगर केन था, लेकिन मार्केट में ले जाके वो लोग बेचना उन लोगों के लिए पॉसिबल नहीं हुआ, क्योंकि मार्केट में सभी लोग बेचने आते थे, सभी के पास प्रोडक्ट था, खरीदने वाला कोई भी नहीं था, जिसके चलते क्या हुआ, लोगों को बहुत परेशानी हुआ। और साथ ही उस समय यहाँ पे लिखा गया है, Moreover, the limited availability of markets also added the penury of the common people. उस समय मार्केट भी, बाजार भी बहुत कम हुआ करते थे। आजकल का जैसा ऑनलाइन मार्केटिंग नहीं होता था, आजकल का जैसा फ्लिपकार्ट, अमेजन वगैरह नहीं होते थे, इसलिए लोगों को बेचने के लिए भी बहुत प्रॉब्लम झेलना पड़ा। अल्टीमेटली रास्ता क्या था उन लोगों के पास, महाजन के पास जाइए।
और हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट में लोन लेके ब्रिटिश को पेमेंट करना। इस येलो बॉक्स में एक इम्पोर्टेंट बात लिखा गया है जो कि एक मार्क आप लोगों को यहाँ से मिल सकती है। The fact that the land revenue struck at the backbone of the Assamese people was also written by Anandaram Dhekial Phukan in his application to Moffat Mills in 1853. तो आसाम के लोगों को जितना भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ा वो सारा प्रॉब्लम आनंदराम ढेकियल फुकन ने एप्लीकेशन के जरिए मोफत मिल्स को 1853 में सौंपा। मोफत मिल्स उस समय कलकत्ता हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। तो जब वो आसाम विजिट किए 1853 में तो आनंदराम ढेकियल फुकन ने आसाम के लोगों का जितना भी समस्या था, प्रॉब्लम था, उसको एप्लीकेशन में लिख के उन्होंने जमा किया। He pointed out that the land revenue fixed by the British was much more than what could be afforded by the peasants. और उस एप्लीकेशन में उन्होंने ये भी लिखा कि ब्रिटिश ने जितना लैंड रेवेन्यू तय किया है आसाम के लोगों के ऊपर वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि आसाम के लोग उतना पे नहीं कर सकते हैं। On the other hand, the British government did not take any measures for the development of agriculture. और ब्रिटिश ने एक के बाद एक रेवेन्यू पॉलिसी ला के कलेक्शन ऑफ टैक्सेस को बढ़ा दिया, लेकिन ब्रिटिश ने कभी भी एग्रीकल्चर को डेवलपमेंट करने के लिए कोई भी कदम नहीं उठाया। As such, whenever the climate was unfavorable, agriculture suffered and the common people of Assam had to face famines continuously. और जैसे कि ब्रिटिश ने कोई भी कदम नहीं उठाया था एग्रीकल्चर को डेवलप करने के लिए, कभी-कभार एग्रीकल्चर नुकसान में चला जाता था, यानी कि मौसम जो था ख़राब हो जाता था, यानी कि कभी ज़्यादा बारिश होने के चलते फ्लड होता था, फिर कभी सूखा पड़ जाता था, ड्रॉट हो जाता था, जिसके चलते आसाम के लोगों को फेमिनिज यानी कि शॉर्टेज ऑफ फूड, खाना क्या हो जाता था, शॉर्टेज हो जाता था। ऐसा बहुत समय आसाम के लोगों को झेलना पड़ा। In his application to Moffat Mills, Anandaram Dhekial Phukan mentioned that in 1851, in some areas of Kamrup and Darang, the condition was such that apart from the family valuable, parents were compelled to sell their own children for a handful of grain. ये देखिए बहुत दुख की बात है। मोफत मिल जब 1853 में आसाम आए, उस समय आनंदराम ढेकियल फुकन ने जो एप्लीकेशन दिया था, तो उस एप्लीकेशन में और एक बात, दुख भरा बात लिखा गया था। उसमें आनंदराम ढेकियल फुकन ने लिखा था कि 1851 में कामरूप और दरंग का कंडीशन इतना ख़राब हुआ, फैमिली के लोगों ने कुछ ग्रेन्स के लिए, कुछ, कुछ दानों के लिए घर के जितने भी वैल्यूएबल्स, इंपॉर्टेंट चीज़ें वगैरह थे, उनको तो बेचा ही। किसी पेरेंट्स ने, ऐसे बहुत सारे पेरेंट्स थे उस समय, यानी कि माँ पिताजी थे, उन्होंने अपने बच्चों को भी बेचा ताकि वो कुछ खाना खा सके। ऐसा सिचुएशन हुआ था। At the same time in Upper Assam cholera and measles took an epidemic form. और उसी समय क्या हुआ, अपर आसाम में कॉलेरा, मीसल्स ऐसा आके बहुत सारे लोग मारे गए। Such epidemics led to the annihilation of several villages in Assam in 1839, 1847 and 1852. यहाँ पे बताया गया है कि कॉलेरा मेसल्स आने की वजह से 1839 में, 47 में और 52 में बहुत सारे गांव आसाम में खाली हो गए, लोग मारे गए। In the early part of nineteen century the British had established tea gardens in Upper Assam. तो नाइनटीन सेंचुरी के पहले साइड में ही ब्रिटिश, अ, लोगों ने अपर आसाम में बहुत सारे टी गार्डन्स बनाए। To encourage the tea gardeners, land revenue of the lands falling within the gardens was exempted. Tea gardens में काम करने वाले लोगों को उत्साह देने के लिए ऐसा कहा गया कि जितना भी ज़मीन टी गार्डन्स के अंदर में आ जाता है वे लोग को लैंड रेवेन्यू देने का ज़रूरत नहीं है, ज़मीन का टैक्स देने का ज़रूरत नहीं है। As a result the burden of making up for this loss of revenue fell upon the poor peasants. एक साइड में ब्रिटिश ने टैक्स फ्री कर दिया, जितना भी ज़मीन टी गार्डन के अंदर आ जाएगा वो टैक्स फ्री हो जाएगा, लेकिन ऐसा करने से ब्रिटिश का लॉस था। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम लोग सिंपल भाषा में अगर ले लेते, सपोज ब्रिटिश को आसाम से एक लाख रुपया टैक्स के रूप में मिल रही थी उस समय, लेकिन ब्रिटिश ने क्या कर दिया, जितना भी ज़मीन टी गार्डन के एरिया में आ जाता है वे लोग को टैक्स देने का ज़रूरत नहीं है। ऐसा कर देने से क्या होगा, जो टोटल टैक्स कलेक्शन हो रहा था लगभग एक लाख रुपये, वो तो रिड्यूस होकर एट्टी थाउजेंड हो जाएगा। ब्रिटिश का तो ट्वेंटी थाउजेंड नुकसान हो रहा था, इसलिए ब्रिटिश ने क्या कर दिया, जो ट्वेंटी थाउजेंड का नुकसान हो रहा था तो बाकी लोग आसाम के जितने भी लोग थे उनके ऊपर में डाल दिया अलग-अलग टैक्स के रूप में। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, जो लोग आसाम के लोग जो पहले से ही नाखुश थे, क्योंकि ब्रिटिश ने आते ही अलग-अलग टैक्स इंट्रोडक्शन कर दिया, प्लस कैश सिस्टम इंट्रोडक्शन करके पहले ही ब्रिटिश लोग से आसाम के लोग नाखुश थे। अब फिर एक नया पॉलिसी आया, वो क्या था कि जो लोग टी, जो ज़मीन टी गार्डन में जाने का वजह से टैक्स कलेक्शन नहीं हो रहा है, वो टैक्स भी अब आसाम के लोग को ही देना था। तो आसाम के लोग और भी दुखी हो गए। Apart from the money economy introduced as a part of the British revenue policy, certain other factors also contributed to the pathetic condition of the Assamese subject populace. तो आसाम में ब्रिटिश आने का वजह से बहुत सारे इकोनॉमिक सिस्टम को चेंज कर दिया गया, रेवेन्यू कलेक्शन को बढ़ाया गया, ऐसे बहुत सारे और भी रीजन थे जिसके चलते आसाम के लोगों का जो कंडीशन था बहुत ख़राब हुआ, जिसमें से यहाँ पे लिखा गया है, for example like in the other states of India, in Assam too the British administration was responsible for the deterioration of the cottage industry. तो यहाँ पे लिखा गया है कि ब्रिटिश ने जितने राज्यों में पहले रूल किया वहाँ पर क्या किया, कॉटेज इंडस्ट्री यानी कि घरेलू जो छोटे-छोटे इंडस्ट्रीज थे जिससे अपना घर चला रहे थे लोग, एक छोटा-मोटा फैक्ट्री घर पे चला के, ब्रिटिश ने आके क्या कर दिया, उनसे भी बड़ा इंडस्ट्री खोल दिया और वही जो छोटा-मोटा इंडस्ट्री में कुछ प्रोडक्शन हो रहे थे वही चीज़ को ब्रिटिश ने मार्केट में उस उनसे भी सस्ता में सप्लाई कर दिया, जिससे क्या हुआ, ऐसे छोटे-छोटे घरेलू जो इंडस्ट्रीज थे ब्रिटिश आने की वजह से सारे ख़त्म होने लगे। तो उस इंडस्ट्री तो ख़त्म होने लगे लगे, साथ ही उस इंडस्ट्रीज से जो घर चलता था उनका भी जीना मुश्किल हो गया। From the time of the Ahom dynasty, the pat and Muga silk of Assam had a special demand in Indian market, but the patronage of the British administration to import foreign cloth material had a very negative impact on people associated with this industry. तो उस समय आहोम का टाइम से ही पाट और मुगा सिल्क का एक स्पेशल डिमांड था इंडियन मार्केट में, लेकिन ब्रिटिश ने आके क्या कर दिया, इंग्लैंड से वैसा ही डिजाइन का जो कपड़े वगैरह थे इंपोर्ट किया, लाया देश में, इंडिया में, और उससे भी सस्ता में मार्केट में छोड़ दिया, यानी कि सेल करना शुरू कर दिया। जिसके चलते क्या हुआ, पाट और मुगा सिल्क का जो वैल्यू था वो ख़त्म होने लगा। पाट और मुगा सिल्क आसाम में था, इंडिया में था, तो बहुत वैल्यू था, दूसरा ऑप्शन नहीं था इसलिए वैल्यू था। लेकिन जब ब्रिटिश ने वैसा ही क्लॉथ कपड़े मार्केट में उससे भी सस्ता में जब लॉन्च कर दिया, सारे लोग ब्रिटिश के तरफ ही जाने लगे, जिसके चलते क्या हुआ, पाट और मुगा सिल्क का वैल्यू उस समय कमा, और उसके चलते जितने भी इंडस्ट्रीज थे जहाँ पे पाट और मुगा सिल्क के कपड़े बनाए जाते थे वो सारे धीरे धीरे से ख़त्म होने लगे। तो सारे लोग ऐसे जो कि पाट और मुगा सिल्क के इंडस्ट्री में एसोसिएट थे, यानी कि जुड़े हुए थे, या फिर ऐसे सारे इंडस्ट्री जो छोटे-छोटे इंडस्ट्रीज थे जिससे घर का गुजारा चल रहा था, ब्रिटिश आने के कारण वो सारे बंद होने लगे, जिसके चलते वे सारे लोग जो कि उस छोटे इंडस्ट्री से जड़ित थे वो सारे ब्रिटिश के खिलाफ होने लगे। The condition of the aristocratic class vis-a-vis the common people was in no way any better. अब ब्रिटिश आने से पहले आहोम का जो राज दरबार था उसमें बहुत सारे मंत्री थे, उन मंत्री का लाइफ जो था एक अलग स्टैंडर्ड का था। बहुत सारे दास दासी होते थे, काम करने वाले बहुत सारे लोग होते थे घर पे। लेकिन जब ब्रिटिश आया, ब्रिटिश ने आके उन लोगों का जितना भी फैसिलिटीज़ था उनको भी कम कर दिया। तो चलिए क्या लिखा है आगे पढ़ते हैं। Some people of the Assam feudal class had tried to associate themselves with the British administration from the very beginning, but due to their lack of modern education and majority could not become a part of new administration. जैसे ही बर्मीज चले गए, ब्रिटिश ने टेक ओवर कर लिया आसाम को, तो आहोम के, तो आहोम पीरियड में जितने भी ऑफिसर्स वगैरह थे, ऑफिशियल्स वगैरह थे, उन्होंने ब्रिटिश ऑफिशियल में जॉब मिल सकता है उनको ऐसा सोच के ब्रिटिश के साथ उन लोगों ने थोड़ा रिलेशन जो था अपना बनाना शुरू किया। लेकिन आसाम के लोगों के पास मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम नहीं था, जिसके चलते ब्रिटिश ने आहोम किंगडम के टाइम में जितने भी ऑफिसर्स वगैरह थे उनको नौकरी पे नहीं रखा। क्यों नहीं रखा? क्योंकि आहोम किंगडम में जितने भी लोग काम कर रहे थे उनके पास मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम नहीं था।
On the other hand the British rulers had to import educated Bengalis persons from Bengal. तो अब ब्रिटिश को चाहिए था काम करने वाला इंसान, और आसाम में तो थे, लेकिन आसाम के पास इतना एजुकेशन जिस जैसे कि ब्रिटिश को चाहिए था वैसा नहीं था, जिसके चलते ब्रिटिश ने क्या किया, बंगाल से बंगाली लोगों को यहाँ पे इंपोर्ट किया, यानी कि यहाँ पे आसाम पे लाए। As a result, the officials of the Ahom dynasty began to lose their post and positions very fast, while the newly appointed Bengali babus gradually began to assert their importance in their administrative setup of Assam. तो जब बंगाल से बंगाली लोगों को बुलाया गया तो उसके चलते क्या हुआ, आहोम डायनेस्टी के जो लोग थे उस समय उनका धीरे-धीरे से तो उनका फटाफट से क्या होने लगा, नौकरी जाने लगा, क्योंकि आहोम के पास मॉडर्न एजुकेशन नहीं था और उनको रिप्लेस करने के लिए बंगाली बाबूस बंगाल से लाए गए थे। तो बंगाली फटाफट से उधर से आए, इधर आहोम डायनेस्टी के जितने भी लोग थे उन्होंने क्या किया, अपना जो नौकरी था, अपना जो जॉब था, जल्दी जल्दी से उनको गंवाना पड़ा। तो इससे क्या जाहिर होता है, तो, तो इससे क्या साबित, तो इससे हम लोग क्या जान पा, तो इससे हमें क्या पता चला कि एरिस्टोक्रेटिक जो लोग थे वो भी ब्रिटिश से खुश नहीं थे, क्योंकि ब्रिटिश के चलते उनका जितना भी पोस्ट था, नौकरी था, मान सम्मान जो था वो सारा चला गया। तो पहला आसाम के पीजेंट्स जो कि कैस्ट सिस्टम इंट्रोडक्शन होने के चलते खुश नहीं थे, उसके चलते सारे लोग जो कि छोटे-मोटे इंडस्ट्री पे जुड़े हुए थे वो भी खुश नहीं थे। उसके बाद आया एरिस्टोक्रेटिक लोग जो कि ब्रिटिश के आने से वो लोग भी खुश नहीं थे। अब अगला देखते हैं, यहाँ पर भी वही लिखा गया है, though some of the Assamese aristocrats who held post like Phukan, Barua, Rajkhowa etcetera during the Ahom reign were made Maujadars with the responsibility to collect taxes. Largely this responsibility was vested upon the outsider like Bengalis from Srihatta in Bengal और Marwadis from Western India. तो यहाँ पे लिखा गया है कि आहोम डायनेस्टी में जितने भी लोग, अ, फुकन, बोरुआ और राजखोआ जैसे बड़े-बड़े पोस्ट में शामिल थे, उनको ब्रिटिश ने क्या कर दिया, मौजादार्स बना दिया। लेकिन पैसा कलेक्शन करने का जो जिम्मा था वो किसको दिया गया, और बंगाली और मारवाड़ी लोग जो बाहर से आए थे उनको दिया गया। This act of the British not only deprived the Assamese aristocratic class but is also alleged to have created a riot-like situation under the dominations of the outsider. तो आसाम के लोगों को बहुत दुख लगा क्योंकि आसाम में ही वे लोग को बंगाली और मारवाड़ी के अंडर में काम करना पड़ा। एक ऐसा भी सिचुएशन है जिसमें आसाम के लोग बहुत दुखी नजर आए क्योंकि वे लोग आउटसाइडर यानी कि आसाम से बाहर के लोगों के अंडर में काम करने के लिए वो लोग रेडी नहीं थे। The Assamese aristocrats during the Ahom rule had led a luxurious life with servants galore to cater for their whims and fancies. तो आहोम रूल में जितने भी मंत्री लोग थे, एरिस्टोक्रेट्स जिसे हम लोग कहते हैं, ऑफिशियल्स लोग, वे लोग एक अच्छा लाइफ स्पेंड कर रहे थे, एक अच्छा शानदार लाइफ जिसे हम लोग कह सकते हैं बिता रहे थे। उनके पास बहुत सारे सर्वेंट्स वगैरह होते थे उनके घर के काम करने के लिए, उन्हें जो भी चाहिए इशारा कर देते तो हाजिर होता था।
But the British stopped slavery in Assam in 1843, and as a result this class suffered from the dearth of laborers to work in their estates and fields. लेकिन 1843 में ब्रिटिश ने क्या कर दिया, स्लेव सिस्टम जो था आसाम में बंद कर दिया। इस क्वेश्चन को याद रखिएगा, in which year slavery was banned in Assam 1843। जिसके चलते जितने भी मंत्री वगैरह थे जो कि आराम से बैठ बैठ के खा रहे थे, अब क्या हुआ, उनका सारा जो फैसिलिटीज़ था ब्रिटिश ने छीन लिया। यानी कि उनको सर्व करने के लिए, उनका घर का काम करने के लिए जो स्लेब होते थे, नौकर होते थे, नौकरशाही जो हम लोग कहते थे, उसको ब्रिटिश ने बंद कर दिया। अब सारे मंत्री को खुद काम करना पड़ता, इवन अब धान का खेती में भी खुद जाके धान का खेती करना पड़ा, ऐसा सिचुएशन भी हुआ। तो उनका इज्जत अब क्या रह गया। पहले तो हम लोग जैसे कॉमन आदमी के सामने वो लोग एक अच्छा ठाट बाट से चलते थे, लेकिन जब खुद वो लोग भी खेती करने के लिए उतरे मैदान में, तो हम लोग जैसे कॉमन आदमी हो गए। तो जो उनका जो एक स्टेटस था, इज्जत जो था समाज में, वो गिरा। Naturally this class which lost its privileged social position and power was dissatisfied with the new administration. तो ये लोग जो अच्छा से एक ज़िंदगी बिता रहे थे, लेकिन ब्रिटिश ने 1843 के बाद जैसे ही स्लेवरी को बैन कर दिया, तो उनका जो सारा रेस्पेक्ट था समाज में, जो एक पोजीशन था, पावर जो था, तो छीन लिया ब्रिटिश ने, जिसके चलते क्या हुआ, वे लोग सारे ब्रिटिश के खिलाफ हो गए। They felt humiliated on being compelled to perform manual labor in their own fields and other works like their erstwhile slaves. तो जब एरिस्टोक्रेटिक लोग खेती करने लगे, अपना काम खुद करने लगे, तो उन, तो उन लोगों को ऐसा लगा कि ब्रिटिश ने उन लोगों का इंसल्ट किया, क्योंकि पहले जो नौकर किया करते थे अब वो लोग खुद करना पड़ा उन लोगों को, तो उनको लगा कि ब्रिटिश ने उन लोगों का जो इज्जत था वो बर्बाद कर दिया। At the same time it can not be concluded that the abolition of slavery by the British led to the uplift of the slaves and labourers of the Ahom rule. 1843 में जब ब्रिटिश ने स्लेव सिस्टम को बैन कर दिया, तो उससे हम लोग यह नहीं कह सकते हैं कि ब्रिटिश ने स्लेव का भलाई किया। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं भले ही ब्रिटिश ने स्लेव सिस्टम को बंद कर दिया 1843 में, लेकिन क्यों बैन किया, इस लाइन को पढ़ने से समझ में आएगा। It was to engage this group of people as labourers in the newly established tea gardens of the British that they had been freed from the control of the Assamese aristocrats. तो स्लेव को यानी कि नौकर को तो अच्छा लगा होगा पहले सुन के कि ब्रिटिश ने स्लेव सिस्टम बंद कर दिया, लेकिन ब्रिटिश का उसके पीछे एक मकसद था। ब्रिटिश ने 1843 में स्लेव सिस्टम इसलिए बैन किया ताकि वे लोग यानी कि ब्रिटिश जितने भी स्लेव है आसामीज के घरों पे उसको लाके अपना जो टी गार्डन है उसमें लगा सके, काम करा सके। यानी कि स्लेब स्लेब ही थे, ऐसा नहीं कि स्लेब सिस्टम ख़त्म हुआ। स्लेब सिस्टम तो ख़त्म हुआ आसामीज के घरों के लिए 1843 में, लेकिन ब्रिटिश ने क्या किया, उन लोगों को यहाँ से लिया और ले जाके अपना गार्डन में स्लेब ही बना के रख दिया। लेकिन स्लेब सिस्टम बैन कब हुआ, 1843 में।
No immediate measures were adopted for the benefit of these peoples. लेकिन ब्रिटिश ने इन लोगों का भलाई के लिए कोई भी कदम नहीं उठाया। Consequently, this class of people cannot be said to have been satisfied with the British rule. तो यहाँ से हम लोग को पता चलता है कि, कि स्लेव भी ब्रिटिश से खुश नहीं थे। According to eminent historian H K Barpujari, several Brahmin Purohits of Upper Assam joined in the revolt of 1857 against the British rule because the government took away the access of Lakhiraj and untaxed lands which they had been occupying and enjoying since ages and also fixed revenue on the remaining lands. तो एच के बरपुजारी जो कि एक बड़े विद्वान हिस्टोरियन थे, उनके अनुसार बहुत सारे पंडित ब्राह्मण लोग, पुरोहित लोग भी ब्रिटिश के खिलाफ हुए और उन्होंने 1857 जब रिवोल्ट हुआ उसमें हिस्सा लिया ब्रिटिश के खिलाफ में, क्योंकि ब्रिटिश ने क्या कर दिया, लखीराज जो लैंड था, जो कि अनटैक्स लैंड था, टैक्स फ्री लैंड था, उसके ऊपर ब्रिटिश ने टैक्स लगा दिया, जो कि पुरखों से पंडित लोग फ्री ऑफ टैक्स उसको एंजॉय करके आ रहे थे, अपना ज़मीन को यूज़ कर रहे थे, लेकिन ब्रिटिश ने आके उसके ऊपर भी टैक्स लगा दिया। It was natural that this class of people went against the British rule. तो ये सारे कारण के वजह से क्या हुआ, ब्रिटिश के खिलाफ हो गए पंडित लोग भी। From the above discussion, it can be concluded that East India Company's rule that had already completed 3 decades prior to the revolt of 1857 could not satisfy any section of the common people. तो यहाँ ऊपर जितने भी पॉइंट हम लोगों ने पढ़ा, जिसमें हम लोग को पता चला कि पीजेंट्स लोग भी खुश नहीं थे, क्योंकि पीजेंट्स को टैक्स सिस्टम इंट्रोड्यूस कर दिया, रेवेन्यू पॉलिसी चेंज किया गया, फिर इंट्रोडक्शन ऑफ कैश हुआ। उसके बाद ऐसे बहुत सारे छोटे मोटे से इंडस्ट्रीज़ थे जिसको ब्रिटिश ने अपना देश से अलग अलग प्रोडक्ट आस-, इंडिया और आसाम में इंपोर्ट करने के कारण छोटे इंडस्ट्रीज बंद हुए। उसके बाद एरिस्टोक्रेटिक लोग भी खुश नहीं थे क्योंकि उनका जितना भी फैसिलिटीज था ब्रिटिश ने छीन लिया। स्लेव खुश नहीं थे, पुरोहित खुश नहीं थे। इससे साबित होता है कि ब्रिटिश ने 1857 से पहले कुल आसाम में लगभग और उस 30 सालों में ब्रिटिश ने किसी भी वर्ग के लोगों को खुश नहीं किया। 1857 से पहले आसाम में ब्रिटिश ने 30 साल रूल किया, क्योंकि 1826 में 24 फरवरी 1826 को ब्रिटिश ने ट्रीटी ऑफ यांडाबू साइन किया बर्मीज के साथ, और उसके बाद से ब्रिटिश रूल स्टार्ट हुआ, यानी कि 1826 में आसाम में ब्रिटिश रूल स्टार्ट हुआ। और 1826 से 1857 तक होता है आपका 31 इयर्स। तो यहाँ पे लिखा गया है 30 साल लिखा गया है, तो उस 30 साल के दौरान जो कि 1857 से पहले ब्रिटिश ने आसाम में रूल किया, उस 30 साल के दौरान किसी भी वर्ग के लोगों को ब्रिटिश खुश नहीं कर पाया। The rebellions of Gomdhar Konwar, Piyoli Phukan और Gadadhar in the initial years of the British rule were expression of dissatisfaction of the Ahom aristocratic class against the foreign rule. तो पहले ही हम लोगों को पता चला कि गोमधर कुंवर, पियोली फुकन लोगों ने ब्रिटिश के खिलाफ आंदोलन किया वो लोग खुश नहीं थे ब्रिटिश के साथ, जिसके चलते उन्होंने अपना जो गुस्सा था वो आंदोलन के रूप में दिखाया था। These rebellions were confined to that class and the common people had no participation in them. जब गोमधर कुंवर और पियोली फुकन लोगों ने ब्रिटिश के खिलाफ आंदोलन किया, तब सिर्फ एरिस्टोक्रेटिक लोग यानी कि बड़े-बड़े लोग, अमीर लोग, उन्होंने ही गोमधर कुंवर का साथ दिया। छोटे-मोटे किसान या फिर स्लेव, पुरोहित, उन लोगों तक वो आंदोलन नहीं पहुंचा, जिसके चलते जो गोमधर कुंवर या फिर पियोली फुकन का जो आंदोलन था ब्रिटिश के खिलाफ में, वो सक्सेस नहीं हो पाया था। But in the years following the repression of these rebellions, the accumulated dissatisfaction against the British rule percolated down to the common people. लेकिन धीरे-धीरे से 30 सालों में क्या हुआ, सिर्फ एरिस्टोक्रेट, बड़े-बड़े लोग, अमीर लोग या फिर ऑफिसर्स लोग के साथ ही नहीं, बल्कि ये जो आंदोलन था, ब्रिटिश का जो अत्याचार था, धीरे-धीरे से कॉमन लोग के पास भी पहुंचा और सभी लोग दुखी थे, गुस्से में थे, जिसके चलते 1857 में वो गुस्सा जो था रिवोल्ट के रूप में देखने को मिला, सिपाही म्यूटिनी के रूप में। The Assamese common people were now beginning to rise against the dominations and exploitations of the British rule. तो लगभग 30 सालों के बाद हम लोगों ने 1857 में आसाम के लोगों का जो गुस्सा था ब्रिटिश के खिलाफ में, उसको रिवोल्ट ऑफ 1857 में देखा। आगे जाके अब क्या हुआ, रिवोल्ट सक्सेस हुआ या फिर नहीं हुआ, उसको जानने के लिए आपको देखना होगा अगला video. Thank you very much for watching our video.